विलायत news में आपका स्वागत है। देश विदेश, मिडिल ईस्ट और इस्लामी देशों की अहम खबरों के लिए आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम वर्ल्ड बुलेटिन। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे सुप्रीम कोर्ट की बड़ी खबर के साथ। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, बहु विवाह और हलाला पर होगी सुनवाई, 5 जजों की बेंच का गठन। सुप्रीम कोर्ट ने बहु विवाह और हलाला को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई के लिए 5 जजों की बेंच गठित करने की बात कही है। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर मुसलमानों में हलाला, एक से ज़्यादा शादी और शरिया कोर्ट को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के लिए 5 जजों की बेंच गठित करने का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को कहा कि वो मुसलमानों में बहु विवाह और हलाला प्रथा की कानूनी हैसियत को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई के लिए 5 जजों की संवैधानिक पीठ का गठन करेगा। चीफ जस्टिस DY Chandrachud और न्यायमूर्ति PS Narasimha की पीठ ने वकील अश्वनी उपाध्याय की जनहित याचिका पर ध्यान देते हुए ये फैसला लिया है। दरअसल पिछले साल 30 अगस्त को 5 जजों ने इस मामले की सुनवाई की थी, लेकिन इस बीच जस्टिस इंदिरा बनर्जी और हेमंत गुप्ता रिटायर हो गए, जिससे अब एक बार फिर से 5 जजों की बेंच गठित करने की ज़रूरत है। बता दें कि इस मुद्दे पर एक जनहित याचिका दायर करने वाले वकील अश्वनी उपाध्याय ने प्रधान न्यायाधीश DY Chandrachud, न्यायमूर्ति हिमा कोहली, न्यायमूर्ति JB Pardiwala की पीठ से अनुरोध किया था कि इस मामले में नए सिरे से जजों की बेंच गठित करने की आवश्यकता है, क्योंकि पिछली संवैधानिक पीठ के 2 न्यायाधीश इंदिरा बनर्जी और न्यायमूर्ति हेमंत गुप्ता रिटायर हो चुके हैं। CJI ने कहा कि ऐसे बहुत से महत्वपूर्ण मामले हैं जो 5 न्यायाधीशों की पीठ के सामने दायर हैं। हम इस मामले में भी 5 सदस्यीय पीठ का गठन करेंगे और इस मामले को ध्यान में रखेंगे। बता दें कि अश्वनी उपाध्याय ने पिछले साल 2 नवंबर को भी इस मामले का जिक्र किया था। गौरतलब है कि इससे पहले 30 अगस्त 2022 को 5 जजों की बेंच ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग को जनहित याचिकाओं में पक्षकार बनाया था और उनसे जवाब मांगा था। इस पीठ में जस्टिस इंदिरा बनर्जी, हेमंत गुप्ता, सूर्यकांत, MM सुंदरेश और सुधांशु धूलिया शामिल थे। हालांकि जस्टिस बनर्जी और जस्टिस गुप्ता पिछले साल क्रमशः 23 सितंबर और 16 अक्टूबर को रिटायर हो गए, जिससे बहुविवाह और हलाला प्रथा के खिलाफ 8 याचिकाओं पर सुनवाई के लिए संवैधानिक पीठ के फिर से गठन की जरूरत पड़ी। अगली खबर में बात करेंगे israel को लेकर सऊदी अरब के बड़े बयान की। मिडिल ईस्ट में शांति चाहिए तो israel को मान्यता देनी ही होगी। सऊदी अरब का israel प्रेम किसी से छुपा हुआ नहीं है और समय समय पर सऊदी अरब israel के हितों को साधने के लिए ऐसे कदम उठाता रहा है जिसकी मुस्लिम दुनिया में आलोचना होती रही है। अब एक बार फिर सऊदी विदेश मंत्री ने israel को मान्यता देने की ज़रूरत पर बल देते हुए कहा कि मिडिल ईस्ट में स्थायी शांति और सुकून के लिए israel को मान्यता देना ही होगी।
ब्लूमबर्ग टीवी से बात करते हुए सऊदी अरब के विदेश मंत्री फैसल बिन फरहान ने कहा कि सऊदी अरब का हमेशा से यही रुख रहा है कि इसराइल को मान्यता देना और उसके साथ अच्छे राजनीतिक रिश्ते रखना पूरे क्षेत्र के लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित होगा, लेकिन इसराइल के साथ सही मानों में सामान्यकरण उसी वक्त हासिल हो सकता है जब हम फ़िलिस्तीनियों को इज्जत और सम्मान के साथ उन्हें अलग देश की उम्मीद दें। सऊदी विदेश मंत्री ने कहा कि इसराइल से सही मानों में रिश्ते तभी सामान्य हो सकते हैं जब अलग filisteen देश का गठन हो जाए। बता दें कि जो बाइडन की रियाज यात्रा के बाद से ही इसराइल और सऊदी अरब के रिश्तों को सार्वजनिक किए जाने की खबरें जोर पकड़े हुए हैं। इसराइल की सत्ता में कट्टरपंथी पार्टियों के सहयोग से नेतन्याहू की वापसी के साथ इन बातों को और बल मिलने लगा है। यहाँ तक कि खुद इसराइल और सऊदी अरब के अधिकारी भी दोनों देशों के बीच रिश्तों को सार्वजनिक करने के लिए वार्ता की बातें करने लगे हैं। हाल ही में सऊदी अरब के उप विदेश मंत्री आदिल अल जुबैर ने कहा था कि वो वक्त बेहद करीब है जब सऊदी अरब और इसराइल के रिश्तों को सार्वजनिक कर दिया जाएगा। इसराइल और सऊदी अरब के रिश्ते सामान्य होने की ओर बढ़ रहे हैं और ये एक बेहतरीन रणनीतिक विकल्प है। सऊदी अरब के कई सीनियर ऑफिसर्स भी कह चुके हैं कि रियाज को तल अवीव के साथ अपने रिश्ते सामान्य करने में कोई संकोच नहीं है। दोनों देशों के बीच अब सबसे अहम मुद्दा वक्त का है कि किस वक्त दोनों देशों के रिश्तों को जाहिर किया जाए। दोनों देशों के बीच गहराते और मजबूत होते रिश्ते उस वक्त और जाहिर हुए जब इसराइल के प्रधानमंत्री ने सऊदी चैनल अल अरेबिया से बात करते हुए कहा था कि हम रियाज के साथ अपने संबंधों को सार्वजनिक करने को लेकर अडिग हैं। गौरतलब है कि हाल ही में अमेरिकी NSA Jack Sullivan ने इसराइल का दौरा किया था, जिस पर इसराइली प्रधानमंत्री कार्यालय ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि जैक सुलिवान ने इसराइल को आश्वासन दिया है कि जल्द ही अब्राहम समझौते को और विस्तार दिया जाएगा और सऊदी अरब को भी इस समझौते में शामिल किया जा सकता है। अगली खबर में बात करेंगे बगदाद और तुर्की के रिश्तों पर इराक के राष्ट्रपति के बड़े बयान पर। तुर्की को इराक का अल्टीमेटम, अतिक्रमण जारी रहा तो रिश्ते सामान्य रहना मुश्किल। पड़ोसी देशों के खिलाफ तुर्की की अतिक्रमणकारी नीतियों पर अब इराक और सीरिया जैसे देशों के सब्र का पैमाना छलकने लगा है। सीरिया ने भी जहां अर्दोगान की मुलाकात की गुहार पर अतिक्रमण खत्म करने की शर्त रख दी है, वहीं अब इराक के राष्ट्रपति ने भी तुर्की को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर तुर्की इसी तरह इराक की सीमाओं का उल्लंघन करता रहा और हमारे खिलाफ इसी तरह अतिक्रमण जारी रहा तो दोनों देशों के रिश्ते सामान्य नहीं रह सकते। इराक के राष्ट्रपति अब्दुल रशीद लतीफ़ ने कहा कि तुर्की की ओर से बार बार इराकी सीमाओं का उल्लंघन बगदाद और अरबील को परेशान करने वाला काम है। हम इराक में तुर्की की गैर कानूनी मौजूदगी को किसी भी कीमत पर मंजूर नहीं कर सकते। इराकी राष्ट्रपति ने कहा कि हमने बार बार तुर्की को खबरदार किया है कि इराक के खिलाफ तुर्की एयरफोर्स के हमले और इराकी सीमाओं में तुर्क सेना की मौजूदगी किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तुर्की को चाहिए कि वो इराक की धरती पर अपनी अतिक्रमणकारी कार्रवाई पर रोक लगाए और यहाँ से अपनी फ़ौजों को वापस बुलाए।
अब्दुल रशीद लतीफ़ ने कहा कि ये मुमकिन ही नहीं है कि एक तरफ तुर्की हमारी सीमाओं का उल्लंघन करे और दूसरी तरफ हम उससे सामान्य रिश्ते रखें। ये दोनों चीज़ें साथ साथ नहीं चल सकती। ये बात कुर्द समाज और बगदाद समेत कुर्दिस्तान को बिल्कुल भी मंजूर नहीं। इराक और तुर्की के बीच जल विवाद पर बात करते हुए अब्दुल रशीद लतीफ़ ने कहा कि इस मामले में बगदाद और अंकारा के बीच इंसाफ और न्याय संगत समझौता होना चाहिए और इराक को उसका हक मिलना चाहिए। इराकी राष्ट्रपति ने कहा कि हम तुर्की को बता चुके हैं कि उसकी तरफ से बगदाद के हिस्से के पानी को रोकने के कारण किसानों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। अगली खबर में हिज़्बुल्लाह लेबनान के जनरल सेक्रेटरी हसन नसरुल्लाह के बयान की बात करेंगे। हिज़्बुल्लाह का आरोप, मिडिल ईस्ट में किसी देश को उभरता नहीं देखना चाहता अमेरिका। हिज़्बुल्लाह लेबनान के जनरल सेक्रेटरी सैयद हसन नसरुल्लाह ने लेबनान में छाए आर्थिक संकट की बात करते हुए कहा कि लेबनान में किसी पक्ष को इस बात से इनकार नहीं कि देश आर्थिक संकट का सामना कर रहा है, लेकिन हमें इस संकट से निकलने के लिए israel से समझौते करने की ज़रूरत नहीं है। सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा कि लेबनान अकेला देश नहीं है जिसे आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है, बल्कि विश्व के कई देश आर्थिक समस्या से जूझ रहे हैं और कुछ देशों का आर्थिक ढांचा तहस नहस हो चुका है। उन्होंने कहा कि लेबनान की जनता के अंदर नाउम्मीदी और निराशा फैलाना एक बेहद ख़तरनाक काम है। किसी को इस बात का हक नहीं कि वो अपने और देश के भविष्य को लेकर नाउम्मीद हो जाए। अहम मसला ये है कि हम उम्मीद का दामन ना छोड़ें और सत्ताधारी, अधिकारी, समाज और ज़िम्मेदार लोग अपनी जिम्मेदारियां निभाएं। सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा कि लेबनान के वर्तमान हालात के कई कारण हैं। आज कई लोग बात करते हैं कि लेबनान की नाकाबंदी नहीं है। लेबनान के तट पर अमेरिकी युद्धपोत की तैनाती ही नाकाबंदी नहीं है, बल्कि एक आज़ाद और संप्रभु लेबनान के साथ अमेरिका जिस तरह से पेश आ रहा है वो भी इस देश की नाकाबंदी को साबित करने के लिए काफ़ी है। नाकाबंदी का मतलब ये है कि अमेरिका लगातार अड़ंगे डालता रहे कि हम किसी भी देश से कर्ज या मदद नहीं ले सकते। नाकाबंदी का मतलब ये भी है कि अमेरिका लेबनान में होने वाले निवेश का रास्ता रोकता रहे या किसी भी देश को हमारी मदद ना करने दे। हिज़्बुल्लाह लेबनान के प्रमुख ने कहा कि देश में मौजूद संकट का एक कारण गलत राजनीतिक आंकलन भी है। बहुत से लोगों का मानना है कि अगर लेबनान israel से रिश्ते जोड़ लेता है तो मौजूदा संकट दूर हो सकता है। उन्होंने कहा कि सीरिया को लेकर भी हमारे राजनेताओं ने गलत फैसला किया। उन्होंने कहा कि आज लेबनान में शांति और स्थिरता है और इसी की बुनियाद पर देश के आर्थिक ढांचे को विकसित किया जा सकता है। देश का आर्थिक ढांचा israel क्या किसी भी दूसरे देश से रिश्तों पर निर्भर ना हो। आज सिर्फ यही इलाका नहीं बल्कि दुनिया के कई इलाकों में जंग और अशांति है।
सैयद हसन Nasrullah ने कहा कि मिडिल ईस्ट के कई देशों की तरह लेबनान भी तेल और गैस की दौलत से मालामाल है। भूमध्य सागर में तेल और गैस का ख़जाना है और आज अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में हमारे पास बेहतरीन मौका भी है। कहा जाता है कि सीरिया संकट का सबसे अहम कारण भी यही तेल और गैस की दौलत है, लेकिन अमेरिका नहीं चाहता कि इस इलाके में कोई देश ताकतवर और संप्रभु बनकर उभरे। हमारा आज का बुलेटिन यहीं ख़त्म होता है। देश विदेश, मिडिल ईस्ट और इस्लामी देशों की अहम खबरें जानने के लिए विलायत news से जुड़े रहिए।